हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे I E X की। I E X पे पहले भी हमने वीडियोस बनाए हैं, ये अभी दो सौ के आसपास काम कर रहा था और ये भी बताया था कि अगर यहाँ से ब्रेकडाउन करता है तो कहाँ पर सपोर्ट लेगा और अगर ये यहाँ के लेवल को एक जो दो सौ छह के आसपास का लेवल था उसको ब्रेक करता है तो कैसे ऊपर जा सकता है। तो नीचे ना जाके स्टॉक ऊपर चलता हुआ नजर आया और अब दो सौ चौवालीस के आसपास पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। और अब देखेंगे टू आवर्स का चार्ट पैटर्न हमने पहले भी लगाया था और अभी भी उसी के ऊपर हम बात कर रहे हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो स्टॉक है इस टाइप से डाउन ट्रेंड के अंदर आता हुआ नजर आ रहा था और उसके बाद यहाँ पर जो था और भी नीचे जा सकता था, बट इसने अपनी डायरेक्शन को चेंज किया और आप देखेंगे इस टाइप से टू आवर्स के चार्ट पैटर्न पे ही ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। तो इस टाइप के जो पैटर्न्स होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर रीड करना। तो आप देखेंगे इस टाइप से जो अब आप देखेंगे टू आवर्स के चार्ट पैटर्न के ऊपर यहाँ पर एक ब्रेकआउट देता हुआ नजर आ रहा है। अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट होता है आप देख सकते हैं तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम इसके अंदर बनता हुआ नजर आएगा। बट हमें थोड़ा सा इसके अंदर अलर्ट रहने की जरूरत है क्योंकि चार्ट पैटर्न पर यहाँ पर भी इसने जो है एक दो दिन टू आवर्स के आसपास के जो है ब्रेकआउट दिए थे तो सस्टेन नहीं हो पाया था और नीचे के लेवल के ऊपर आकर ब्रेकआउट जो है सपोर्ट लिया था। यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही तीन चार कैंडल्स टू आवर्स के ऊपर इसके बननी स्टार्ट होती हैं तो पहला लेवल जो इसको निकालना जरूरी है वो है टू फोर्टी एट का। अगर टू फोर्टी एट के लेवल को ये निकाल लेता है तो टू सिक्सटी और टू सेवेंटी टू के लेवल तक ये इजीली दिखा सकता है। नीचे के जो लेवल्स हैं आपको जो नज़र रखने की जरूरत है वो सबसे पहला लेवल होगा टू थर्टी सिक्स के आसपास का और then two two thirty six और टू थर्टी टू के आसपास के जो लेवल्स हैं उस पर नज़र रखना काफ़ी ज़रूरी है। अगर यहाँ से रिट्रेस होता है तो सबसे पहले टू थर्टी सिक्स और then to thirty two के आसपास ये स्टॉक जो है नीचे आ सकता है। बट अगर वो नीचे आता है तो बिल्कुल आपको बाइंग करने की एक अपॉर्चुनिटी होगी और बाइंग करके इसके अंदर चलना है क्योंकि ऊपर के लेवल्स इसी चैनल के अंदर चलता हुआ ये ब्रेकआउट जरूर देगा और ब्रेकआउट होने पर ऊपर का जो ब्रेकआउट है जैसे मैंने बताया टू फोर्टी एट के लेवल को निकालना जरूरी है। टू फोर्टी एट के लेवल को जैसे निकालता है to sixty two seventy two के लेवल तक जाता हुआ नजर आ सकता है। अगर आप पेशेंस रखेंगे तो थ्री हंड्रेड को भी क्रॉस करता हुआ नजर आएगा। अगर हम बात करें इसकी डेली चार्ट के ऊपर तो आप देखेंगे सिक्सटी सिक्स के आसपास की आर एस आई है जो कि अपने आप में शो कर रही है कि चार्ट पैटर्न में अभी भी काफ़ी मजबूती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है चार्ट पैटर्न, अभी भी कुछ भी वीकनेस इसके अंदर नहीं आई है। अगर बात करें वीकली चार्ट के ऊपर तो इस टाइप से आपको पूरा का पूरा दिखाई देगा। बट आपको देखने वाली बात है आर एस आई फिफ्टी सेवन के आसपास की है और जैसे ही ये सिक्सटी को क्रॉस करेगी तो एक अच्छा मोमेंटम यहाँ से बनता हुआ नजर आएगा। मंथली आर एस आई की बात करें तो सेवेंटी फाइव की है जो कि अपने आप में शो कर रही है कि इसके अंदर अभी भी काफ़ी स्ट्रेंथ है ऊपर जाने की और चार्ट पैटर्न में कहीं भी कोई भी कमी अभी नहीं आ रही है और ये स्टॉक आने वाले टाइम में भी अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। तो आपको जो नजर रखनी है, जैसे आप बताया वन आवर के पहले टू our का चार्ट हमने देखा था, वन आवर के चार्ट के ऊपर भी हम देख लेते हैं। तो वन आवर के चार्ट के ऊपर आप देखेंगे कि आपको टू फोर्टी एट के लेवल के ऊपर जरूर नजर रखनी है। टू फोर्टी एट का लेवल जैसे ही क्रॉस होता है तो आपको इसके अंदर अच्छा मोमेंटम मिलेगा जो कि टू सिक्सटी टू सेवेंटी two तक जा सकता है। नीचे के लेवल टू थर्टी सिक्स और टू थर्टी टू के ऊपर भी नजर आपको रखनी जरूरी है। बट एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी अगर आपको ये डिप के ऊपर स्टॉक मिलता है तो इसके अंदर कोई घबराना या डरने वाली बात नजर नहीं आती है। Thank you, धन्यवाद।